ये Health Insurance Series की हमारी पांचवी वीडियो है और अगर आप बहुत अच्छे से समझना चाते हैं Health Insurance के बारे में तो पिछले जो चार वीडियो हैं उनको भी रिफर कर ले तो आपको Health Insurance के बारे में उसकी Benefits के बारे में समझना आसान होगा इस वीडियो में हम बात करेंगे उस Common सवाल की जो अकसर लोग पूछते हैं बहुत सारे लोग का ये सवाल रहता है कि क्या जो हमारी Indusial Family Flutter Policies हैं उसमें Maternity Benefit या जो Pregnancy Delivery के जो Benefits हैं वो मिलते हैं या मिल सकते हैं या नहीं मिलते हैं क्यूंकि अकसर जो Corporate Policies होती हैं जो आपके Employer ने आपके लिए दी होती है ग्रूप पॉलिसी होती है उसमें Maternity Benefits मिलते ही मिलते हैं अकसर पॉलिसी में कुछ Exceptions छोड़ दें अगर कहीं पे Choose ही कर लिया हो कि हमें ये Option नहीं लेना है Otherwise, Maximum Corporate Policies में Maternity Benefits अलड़ी होते हैं तो ये सवाल आता है कि क्या ये सारे Benefits हमें हमारी Individual Family Floater Policy में भी मिल सकते हैं क्या Retail Policy में भी मिल सकते हैं बहुत सारे Insurance Companies ये Benefits नहीं देती थी और अभी भी बहुत सारे Insurance Companies हैं जो Individual Family Floater Policies में Maternity के Benefits नहीं देते हैं मगर अभी मार्केट में बहुत सारे Insurance Companies आ गई हैं एक Competition भी है और वो अपने Customers को Benefits भी देना चाहते हैं तो कुछ थोड़ा सा Extra Premium Pay करके आप Maternity Benefit का फायदा भी उठा सकते हैं अपनी एक Policy में और ये उन लोग के लिए तो बहुत ज़रूरी हो जाता है जो अभी अपना शादी प्लाइन कर रहे हैं बच्चा प्लाइन कर रहे हैं तो अगर आप अगले दो-तीन साल में बच्चा प्लाइन करें तो definitely आपके पास ऐसी Policy होनी चाहिए जिसमें Maternity Cover मिलता हो Maternity की Benefits मिलते हो सो जो delivery का खर्चा होगा वो आपके उपर भार ना पड़े और Insurance Company उस कर्चे को उठा ले उसके लिए आपको कुछ अपनी Insurance Company को इंटिमेट करना होगा या आप बात करें कि आपको ऐसा ही प्लाइन चाहिए जिसमें Maternity Benefit के cover हो मगर इसमें चीज ध्यान रखने की है कि अक्सर Insurance Policies यहाँ पर एक Waiting Period रखते हैं ऐसा नहीं है कि अभी आप Pregnant हैं और आप अगर Policy लेंगे तो हो सकता है इसी टर्म पे आपको मिल जाएगा फायदा ऐसा नहीं होगा उसके लिए Insurance Companies ने एक साल, दो साल, तीन साल का Waiting Period रखते हैं जब आप ये Waiting Period इस वीडियो को आप जादे जादे लोगों को शेयर कर लें जादे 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 लोगों को इसका फायदा मिलें और अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल एकन का बटन भी दबा लें तो देट आपको इस तरह के informative वीडियो सबसे पहले मिलते रहें Thank you